नमस्कार दोस्तों, स्वदेशी चिकित्सा हेल्प Youtube Channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि homeopathy medicine की सबसे अच्छी बात क्या है। देखिए, homeopathy medicine के बारे में आप जानते होंगे कि तीन तरह से homeopathy medicine दी जा सकती है। पहली, जैसे कि ये मेरे पास डाइल्यूशन फॉर्म है, लिक्विड फॉर्म है। तो लिक्विड फॉर्म को हम कैसे ले सकते हैं? एक या दो बूंद, तीन बूंद जीभ पर हम सीधे ही टपका सकते हैं। दूसरी, ये गोलियों के रूप में दी जाती है, जिसमें कि छोटी-छोटी गोलियां आती हैं और जिसको हम चूस कर ले सकते हैं। तीसरी, जो मदर टिंचर जैसे आती है तो उसको हम पानी में घोल करके ले सकते हैं। तो तीन तरह से homeopathy medicine दी जा सकती है। दूसरी इसकी सबसे अच्छी बात क्या है, चाहे छोटा बच्चा हो या फिर जवान आदमी हो या फिर कोई बुजुर्ग हो, चाहे वह पुरुष हो चाहे वह महिला हो, सभी व्यक्ति इसका प्रयोग बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। अब जैसे मान लो बड़ों के लिए तो ठीक है, कोई भी medicine आप ले सकते हो, चाहे वह कड़वी हो, वो कैसे भी करके पी लेगा। लेकिन मान लो कोई छोटा बच्चा है, सबसे छोटा लेके चलते हैं, मान लो छः सात महीने का, साल भर का मान लो कोई बच्चा है, उसको यदि हम कोई एलोपैथी medicine दे रहे हैं तो गोली मान लो वो डायरेक्ट ले नहीं सकता। अगर हम उसको पीस करके देंगे तो वो उसको कड़वी कड़वी लगेगी, वो उसको आसानी से पिएगा नहीं। चाहे वह कोई आयुर्वेदिक medicine ही क्यों ना हो, वो भी मान लो उसको कड़वी लगेगी तो उसको भी वह नहीं पिएगा। और मान लो उसको सुई वगैरह लगाएं लगवाएंगे तो उससे भी उसको दर्द वगैरह होगा। लेकिन homeopathy medicine आसानी से सिर्फ दो बूंद एक बूंद जीभ पर टपका सकते हैं, चाहे वह तीन चार महीने का बच्चा ही क्यों ना हो, उसको भी आसानी से दे सकते हैं, क्योंकि न तो यह कड़वी होती है न ही यह मीठी होती है। इसका स्वाद कड़वा मीठा मतलब अच्छा स्वाद है, मतलब कोई भी इसको ले सकते हैं, बच्चा इसको लेने के बाद में रोएगा भी नहीं, ठीक है। तो इसकी यह सबसे अच्छी बात है कि छोटे बच्चे इसको आसानी से ले सकते हैं। दूसरी इसकी सबसे अच्छी बात दूसरी इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि मान लो कोई भी एलोपैथी medicine है, उसको मान लो हमें कुछ नहीं हो रखा और ये फिर हम उसको प्रयोग नहीं कर सकते, उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। दूसरी, जैसे मान लो homeopathy medicine है, साइड इफ़ेक्ट तो इसके भी हो सकते हैं अगर हम इसको रेगुलर यूज करेंगे। अब मान लो मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ और मैं इसकी दो तीन बूंद मान लो ले लेता हूँ, अब मान लो मैंने इसकी तीन बूंद ले ली, लेकिन अब मान लो मेरे कोई भी बीमारी नहीं है, मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ और इसकी दो तीन बूंद मैं आसानी से लेकर, इसका मेरे शरीर के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। यही इसकी सबसे अच्छी बात है। मान लो इसी जगह मान लो कोई दूसरी medicine होती, कोई एलोपैथी की medicine होती तो वो हम नहीं ले सकते। एक तो इतना गर्मी उठाएगी, दूसरी बात मान कोई भी वह कुछ भी साइड इफ़ेक्ट कर सकती है। ज़रूरी नहीं कि हर medicine साइड इफ़ेक्ट करेगी, लेकिन कर सकती है। ये मान लो थोड़ी बहुत ये ले ली तो इसका कोई जल्दी से साइड इफ़ेक्ट देखने में नहीं आता। हाँ, इसको भी यदि हम रेगुलर इसको प्रयोग करेंगे, मान लो मैं इसको डेली इसको पीता रहूँगा तब तो इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, लेकिन तब भी इतनी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे जितने उन मेडिसिनों के होते हैं। तब भी इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होगा, मतलब आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो homeopathy medicine है वो कैसे दी जाती है कि लक्षणों के आधार पर दी जाती है कि व्यक्ति में इस उस जो medicine होती है और जो बीमारी होती है उसके लक्षण आपस में मिलते हों। मान लो इस medicine में भाई ये ये लक्षण मान लो व्यक्ति में हो, जैसे कि मेरे पास ये एकोनाइट है थर्टी पोटेंसी में है, तो मान लो किसी व्यक्ति को जैसे ठंड लगने के कारण बुखार इत्यादि हो गया हो, जुकाम इत्यादि हो गया हो, तो उसको हम यह दे सकते हैं। तो जैसे homeopathy कैसे दी जाती है, जैसे उस बीमारी के फिक्स उसके लक्षण मिलने चाहिए, भाई ये लक्षण इस बीमारी में तो यही medicine आपको देनी है, तो वो medicine उसमें दी जाती है। तो यदि कोई स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति होगा और वो उस medicine का प्रयोग करेगा तो उसमें भी वही लक्षण, यदि उसको रेगुलर वो उसको प्रयोग करेगा तो उसमें भी वही लक्षण देखने को आपको मिल सकते हैं। बस यही थोड़ा सा इसमें साइड इफेक्ट होता है यदि हम इसको रेगुलर यूज करते हैं। बाकी इसका नॉर्मल कभी ले भी लिया बच्चा गलती से भी तो इसका कोई साइड इफेक्ट सामने नहीं होता। तो ये है इसकी सबसे अच्छी बात देखने को हमें मिलती है। तो दोस्तों इस बारे में आपके क्या विचार हैं, आपके क्या राय है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करें। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ, तब तक बने रहेगा हमारे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।